2000 में पद्म भूषण, 2008 में पद्म विभूषण, 2008 में ही गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर की तरफ से ऑनर ऑफ सिविलियन का अवार्ड, सेम अवार्ड ब्रिटेन और फ्रांस की तरफ से भी। अब एक और नया कमाल जानेंगे कैसे। रतन टाटा को ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर का अवार्ड कल दिया गया था। ये अवार्ड ऑस्ट्रेलिया के हाई कमीशन के टॉप अधिकारी बेरी फेरल्स के द्वारा दिया गया था। ये बहुत ही सम्मान की बात होती है। इससे रिलेटेड उन्होंने एक ट्वीट भी किया था जो काफ़ी वायरल हुआ है, आप उसे स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। Ratan Tata is a titan of biz, industry and philanthropy is not just in India but his contribution have also made a significant impact in Australia. Delegates to the Confer Order in Australia's honor to Ratan Tata is recognizing for his longest commitment to the Australia and India's relationships. ये ट्वीट काफ़ी वायरल हुआ, इसे तीन लाख से भी ज़्यादा व्यूज़ मिले और सात हज़ार से भी ज़्यादा लाइक्स। वैसे बता दें आपको 1998 में ऑस्ट्रेलियन पीएम जोहान नोवार्ड ने टाटा को निमंत्रण दिया कि आप यहाँ आकर बिजनेस करें और रतन टाटा ने उनकी बात मान ली। उन्होंने वहाँ पर टाटा मोटर की शुरुआत करी और कुछ ही समय के बाद टाटा कंसल्टेंसी की भी शुरुआत की 1998 में। तब से लेकर अब तक tata group ने ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमी को काफ़ी सपोर्ट किया है। वही tata group यहाँ सत्रह हज़ार लोगों को नौकरी देने के साथ ही छह एन जी ओज को फ्री आईटी सर्विस देता है। रतन टाटा दुनिया के सबसे बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट में से एक हैं। अब तक उन्होंने 102 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा डोनेट किए हैं। ये पूरा पैसा समाज के कल्याण में लगा है। इसका फ़ायदा ऑस्ट्रेलिया के लोगों को भी काफ़ी मिला है और आगे भी मिलता रहेगा। वैसे तो इस दुनिया के सारे अवार्ड इनके काम के आगे छोटे हैं। सौ से भी ज़्यादा ऑनर के अवार्ड इनके पास हैं और जो अवार्ड इनके सम्मान के साथ इंसाफ कर दे वो अभी तक तो बना ही नहीं है। हम आशा करते हैं कि ईश्वर उन्हें स्वस्थ रखे और उनकी लेगेसी को लोग आगे ऐसे ही बढ़ाते रहें।